करेंगे मतलब और वो डिजाइन देने आ रहे हैं तो यह उनका व्यक्तिगत फैसला है पर्सनल चोईस है उनकी कि वो पार्टी में जाना चाहते हैं बाकी मेरा मानना यह है कि कई ना कई हमें त्याग कर देना चाहिए और बाकी जो अमारा जो अंदोलन था जो बैन बेटियों के लड़ाई थी वो उसको गलत रूप ना दिया जाए मैं अभी भी उस पर डट पर खड़ी हूं महिलाओं के लिए जो रैसलिंग में जो सोशन होत जा था जो हमारा आंदोलन है वो अभी मेरी तरफ से बिल्कुल जा रही है और बस मैं यही कहना चाहूंगी कि मैं हमेशा से रैस्लिंग के लिए सोच्तिया यू रैस्लिंग के हित में काम करती है यूर्ण हमेशा करती रहूंगी मेरे पास भी ओफर आये बड़े लेकिन मु तो मेरी लड़ाई हम जो यह जानी गए. अहां, देखो यह तो उनका परसनल फैसला है. उनको इच्छा हुई मनमें उनने पार्टी जुएन करने की सोची, तो वो उनकी चोईस है. उनको लगा कि उनको वहां बहतर दिखाई दे रहा है, तो उनके चीज फैसला लिया है. आपको लगता है कि अब जो इस्यूस आपके थे, जो आंदॉलन जो मेरी तरफ से है, वो जो मेरी लड़ाई है, वो जारी है और मैं सदा इस चीज के लिए काम करते हूँ. आपको लिए पार्टी से उपर हैं, और उनको लिए पार्टी से उपर हैं, और क्या सोज़ें हैं? मैं तो अपना रेलवे में जोब करती हूँ, और जैसा बताया कि ना मैं किसी गतिगत पार्टी से जुड़ी हूँ, ना मैं किसी पार्टी का मेरा से कोई हो, मैं मेरी सिर्फ लड़ाई एक ही आदमी से थी, वो ब्रेजबूशन है, कि उसकी उसने बैन बेटियों का सोशन किया था, तो लड़ाई मेरी उसी तक है, मेरी किसी पार्टी से कोई गतिगत रूप से ना कोई जुड़ाव है, ना कोई द्वेश. मैं पॉलिटिकल हुई नहीं, मैं किसी स्पेशल पार्टी के साथ हुई नहीं,